दोस्तों, सो आ चुका हूं मैं आपके अपने चैनल पे जिसका नाम है EDU Update। सो आज हम लोग बात करेंगे पुणे के एक काफ़ी शानदार कॉलेज के बारे में जिसका नाम है PIBM, that is Pune Institute of Business Management. ये पुणे के हार्ट ऑफ द सिटी में रिसाइड करता है और ये कॉलेज हमेशा ही सुर्खियों में रहा हुआ है। ये कॉलेज के अंदर एडमिशन लेना उतना भी आसान नहीं है, जस्ट बिकॉज इसका जो कट ऑफ रहता है वो हमेशा हाई जाता है। सो, बात करते हैं हम लोग इसके सारे ही पैरामीटर्स पे। ये जो कॉलेज आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो ये कॉलेज का ऑफिशियल वेबसाइट है। सो, बात करते हैं इस कॉलेज में कौन-कौन से कोर्सेज प्रोवाइड करते हैं। ये कॉलेज MBA प्लस PGDM दोनों भी कोर्स प्रोवाइड करता है। सो, आज का हमारा मेन फोकस MBA पे रहेगा। MBA का अगर देखा जाए तो ये जो कोर्स का स्ट्रक्चर है ये सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी के अंदर में आता है। इसका जो सिलेबस है वो यूनिवर्सिटी ही डिसाइड करती है। यहाँ पे जो स्पेशलाइजेशंस प्रोवाइड करते हैं वो है marketing, finance, human resource, digital marketing and apply applied business analytics. So दोस्तों, जितने भी मेजर स्पेशलाइजेशंस ओवरऑल कॉलेज में होते हैं वो सारे ही स्पेशलाइजेशंस यहाँ पे हैं। ओनली थिंग इज यहाँ पे सप्लाई चेन ऑपरेशंस नहीं है। अगर बात करते हैं इनके जो एडमिशन का जो प्रोसीजर होता है उसके बारे में, तो इनका जो एडमिशन प्रोसीजर है वो फॉलो करते हैं सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी का जो डीटीई का कैप राउंड्स होते हैं उसके थ्रू। यहाँ पे डायरेक्ट एडमिशंस भी ली जाती है दोस्तों। यहाँ पे डायरेक्ट एडमिशन के लिए यहाँ पे आपको अप्लाई नाउ का एक ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे आपको क्लिक करना होगा और फिर उसके बाद में आपको अपना स्कोर्स दिखा के फिर उसमें आपके कुछ सिलेक्शन राउंड्स होंगे जो कि होता है aptitude test, group discussion, personal interview and written test, और based upon that they will fill the management quota seats. बात करते हैं कोर्स और सिलेबस की, जैसे कि मैंने आपको बताया इसके अंदर में सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी का सिलेबस होता है। सो ये भी चार सेमेस्टर के अंदर में जाता है। फीस स्ट्रक्चर की बात करें जो कि यूनिवर्सिटी सेट करती है, तो MBA की फीस कुछ इस तरीके से है। या रजिस्ट्रेशन फीस तो कॉमन होती है, और अगर फर्स्ट सेमेस्टर की फर्स्ट ईयर की ट्यूशन फीस की बात करें तो वो है three lakh seventy five thousand. Second year की ट्यूशन फीस की बात है तो वो है three lakh seventy thousand. So overall अगर आपका यहाँ पे फीस देखा जाए तो वो आता है सेवन लैख ट्वेंटी थाउजेंड के नियर बाई। अगर एडमिशंस की प्रोसीजर की बात किया, जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पे जो कैप राउंड के थ्रू एडमिशंस होता है वही होता है, और अगर कैप राउंड के थ्रू आपका स्कोर उतना अच्छा नहीं है तो फिर आप डायरेक्ट एडमिशन भी ले सकते हो, जिसके लिए कुछ नॉमिनल प्रोसीजर है वो फॉलो करनी होगी। जीडीपीआई के डेट्स भी यहाँ पे दिए हुए हैं कि जब भी जीडीपीआई होता है उसके डेट्स यहाँ पे अपडेट हो जाते हैं, और अप्लाई किस तरीके से करना है तो अप्लाई ऑनलाइन का यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। बात करते हैं इसके कट ऑफ के बारे में दोस्तों, तो इसका कट ऑफ अबव 80 परसेंटाइल ही जाता है एवरी ईयर। यहाँ पे एडमिशन लेना आसान नहीं है, जस्ट बिकॉज इसका जो कट ऑफ रहता है वो हमेशा हाई एंड पे ही क्लोज होता है, जस्ट बिकॉज यहाँ पे जो मैक्सिमम सीट्स है वो मैनेजमेंट कोटा थ्रू ही फुलफिल कर ली जाती है पहले से ही।
इसलिए अगर प्लेसमेंट्स की बात किया जाए तो देखते हैं प्लेसमेंट्स इस कॉलेज का किस तरीके से है। यहाँ के जो रिक्रूटर्स हैं यहाँ पे तो बड़े-बड़े नाम दिए हुए हैं, जैसे गूगल, अमेजॉन, KPMG। तो दोस्तों ये हम भी समझ सकते हैं जो टॉप रैंकिंग कॉलेजेस है वहाँ पे गूगल, अमेजॉन, KPMG वगैरह नहीं आती, तो इस कॉलेज में कैसे आएगी। तो नीचे में अगर कुछ कुछ देखते हैं तो जैसे बाईजूस है, अपग्रेड है, गो एक्सिस बैंक है, एल एन टी है, मैरिको है, उसके बाद में मुथूट फाइनेंस है, लेंसकार्ट है, 99 एकर्स है, इक्लाक्स है, ओयो है, आईसीआईसीआई बैंक है। इस तरीके की कंपनीज यहाँ पे कॉलेज में एवरी ईयर विजिट करती है। तो अभी इस ईयर डेलॉइट मेजर कॉलेजेस को कवर कर रही है, पर्सनली कॉलेजेस को कवर कर रही है, भले वो कॉलेज टॉप रैंकिंग का हो या ना हो, ये सारे ही कॉलेज में जा रही है। तो उसी के हिसाब से PIBM में भी आई होगी और वहाँ पे भी इतने स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हुआ है, जिसका रोल मिला है उनको टैक्स कंसल्टेंट। सो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि डेलॉइट में प्लेस हुए हैं, जो कि one of the best brand है, जहाँ पे स्टूडेंट्स अगर as a entry level fresher entry करते हैं तो उनका करियर काफ़ी ब्राइट होता है। यहाँ पे जो डेलॉइट आई थी वो 7.6 लाख का पैकेज लेके आई थी, जिसमें से वन ईयर का उनका one one lakh rupees including one lakh rupees that is of joining bonus. अगर बात करें सिडको का, यहाँ पे सिटनो सिडको के भी स्टेटिस्टिक्स दिए हुए हैं, जो कि छः लाख सिक्स सिक्स पॉइंट फाइव के बीच का पैकेज लेकर आई थी। और डाबर आया हुआ है इस कॉलेज में, आईटीसी का एक बच्चा गया है सेल्स ऑफिसर के रोल पे, लोधा ग्रुप में मैनेजमेंट ट्रेनी सेल्स के ऑप्शन रोल में गया हुआ है स्टूडेंट्स, देन विप्रो में कुछ हायर्स हुए हैं off campus, then multi level technologies Lodha. दोस्तों तो इस हिसाब से यहाँ पे कंपनीज काफ़ी सारी आई हुई है और बच्चे प्लेस्ड भी होते हैं। सो काफ़ी अच्छे अच्छे ब्रांड्स यहाँ पे दिखाए गए हैं। सो, हम लोग अगर इस कॉलेज के प्लेसमेंट्स की बात करें तो इस कॉलेज का प्लेसमेंट देता है 6.5 और 6 के बीच में, 6 से 6.5 के बीच में इस कॉलेज का प्लेसमेंट के स्टैट्स होते हैं। अगर हम लोग रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो दोस्तों वो थोड़ा सा कम है, बिकॉज यहाँ पे जो फीस पे करनी होती है वो नियर बाय 7.5 के नियर बाय जाता है। 7.5 लाख को आपको फीस पे करना होगा और उसके बाद में अगर आप इन्वेस्ट रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट देखते हैं तो आपको नियर बाय सिक्स के लाख सिक्स लाख का पैकेज आपको यहाँ से मिल ही जाता है। अगर आप ब्राइट स्टूडेंट हो तो आप इससे ज़्यादा भी अचीव कर सकते हो, बट आप लोएस्ट आप यहाँ से 4.5 का कंसिडर कर सकते हो। दोस्तों कई सारे ऑप्शंस क्वेश्चंस पीछे जाते हैं कि सर आप रैंकिंग क्या देते हो कॉलेजेस को, पुणे के कॉलेजेस को। तो दोस्तों मैं हमेशा डीवाई पाटिल को इसके ऊपर रखता हूँ। तो सब लोग पूछते हैं कि क्यों रखते हो सर इसको डीवाई पाटिल के ऊपर में, तो दोस्तों इसलिए बिकॉज अगर डीवाई पाटिल की फीस और इसकी फीस की कंपैरिजन किया जाए तो काफी जमीन आसमान का फर्क है। डीवाई पाटिल की फीस आपकी जाती है नियर बाय 2,40,000 वो complete two years of ten year के लिए होती है, जबकि अगर हम लोग PIBM की फीस की बात करते हैं तो साढ़े सात लाख जाती है। और अगर रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट देखते हैं तो फिर डी वाई पाटिल साढ़े चार लाख का देता है पैकेज, और यहाँ पे अगर आपको एवरेज पैकेज आपको छह लाख का मिलता है, तो साढ़े सात लाख फीस पे करके छह लाख का एवरेज पैकेज लेना ज़्यादा अच्छा है, या फिर आप छः, अ, ढाई लाख फीस पे करके चार लाख का पैकेज ज़्यादा अच्छा है। ये डिसीजन आपके ऊपर में है। तो दोस्तों, मेरे तरफ से जितना मैं इनपुट दे सकता था मैंने दिया। आपको इसके बारे में, इसके रिगार्डिंग, इसके अलावा कोई भी आपको क्वेरीज होती हो तो please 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 comment box पे लिखिए। मैं या फिर मेरी टीम आपको जल्द से जल्द रिप्लाई करने का कोशिश करेंगे। सो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.